सिंदगी भर कमा कर बाप ने बनाई 7000 करोड की कमपनी, बेटी ने ठुकरा कर कहा मैं नहीं समालूंगे जिसके पीछे पड़े हैं, अमबानी अडाने, पर वो रतन टाटा के कदमों में पड़ा, एक कहानी जो दिल जीत लेगे सिंदगी से छूट जाती सास, उससे पहले पहुँचे टाटा के पास, पानी का धंदा है, पर बेमानों को नहीं देंगे कोई जिंदगी में लाख रुपे खटा नहीं कर पाता है, कोई 7000 करोड कमा कर भी, काम ऐसा करता है कि आप सिर्फ उसकी तारीफ करेंगे रतन टाटा की उद्योगपती होने के बाद भी, दूसरे उद्योगपती के लिए क्या वैल्यू है, यह आज आपको पता चल जाएगा भारत में अमीर से लेकर गरीद तक कभी न कभी बिसलेरी पानी पीता ही है, बिसलेरी कमपनी 7000 करोड की हो गए, चलाने वाले की ओमर अब जवाब दे रहे है पचास साल पहले कोई आपसे कहता इंडिया में बोतल में पानी बिकेगा, तो आप कहते दिमाग खराब है के तुमारा साथ के दशक में जब इटली से बिसलेरी पानी की भारत में इंट्री हुई, उस फक्त पैक वाटर बेचने को सुनकर लोगों ने मजाक उड़ाया था और कहा था कि ये तो पागलपन है, भला बोतल बंद पानी खरीद कर कौन पियेगा, ये है रमेश चोहान जिनकी कमपनी है बिसलेरी और ये है उनकी बेटी जयनती चोहान, जिनोंने साथ हजार करोर की कमपनी को अपनाने से मना कर दिया पिता रमेश चोहान की उम्र 82 साल है, वो अब शरीर से काबिल नहीं है कि कमपनी चलाए, बेटी से कहा कमपनी का भरोसा बना रहे, इसलिए इसे बेचने और मुनाफ़ा कमाने के बजाए, खुदी चलाना चाहिए, पर नई युक की बेटी ने वीडियो बनाने के चक्कर मे कमपनी को ही ठुकरा दिया, पिता ने फैसला किया कमपनी को बेचेंगे पर ऐसे इनसान को जो जनता का ख्याल रख पाए, इस कमपनी को लेने के लिए अंबानी अडानी और अमेरिकी कमपनी नैसले तक ने जोर लगाया, पर रमेश चोहान ने मना कर दिया, रतन टाटा की टीम सो मुलाकात हुई और वो फैसला वो जिसकी उमीद आम इनसान नहीं करता है, हम वो फैसला सुनाएं, उससे पहले सुनिए कमपनी का इतिहास क्या है, हम आप क्या सीख सकते हैं, कैसे 5000 से कमपनी 7000 करोड की बन गई, और बिसलेरी का कोई कमपिटीटर नहीं पैदा ईसके संस्थाबक इतली के बिस्न स्मेन ऐसे कमपनी का नाम विसलेरी रखा गया था, उनकी मौत के बाद उनके फैमिली डॉक्टर रोसी ने बिसलेरी को आग़े ले जाने की जिम्मेदारे उठाई थी, साट के दशक में जब इटली से बिसलेरी पानी की भारत में एंट्री हुई उस वक्त पैक्ड वाटर बेचने को सुनकर लोगों ने मजाक उड़ाया साल 1965 में मुंबई के ठाने में पहला बिसलेरी वाटर प्लांट स्थापित किया गया उस समय मुंबई में काच की बोतलों में पानी बेचना शुरू किया गया था इन्हें बिसलेरी बबली और बिसलेरी स्टिल के तोर पर बाजार में उतारा गया था साल 1969 में पारले कंपनी ने बिसलेरी इंडिया लिमिटेट को खरीद लिया और फिर बाद में शीशे की बोतलों के बजाए पीवीसी नॉन रिटन बोतलों में पानी बेचना शुरू किया साल 1995 में रमेश जे चोहान ने बिसलेदी को खरीद लिया आज पानी मतलब बिसलेदी को लोग भरोसे के साथ खरीदते है अब ये कंपनी रमेश शोहान के पास से टाटा के पास चली जाएए अब आपको सुनाते रमेश शोहान ने रतन टाटा पर भरोसा क्यों जताया बाकी लोग ज्यादा पैसे दे रहें पर भरोसा क्यों नहीं है रमेश शोहान एक इंटरव्यू में बताते है मुझे टाटा ग्रूप की इमानदारी और जीवन के मूलियों का संबान करने वाले संस्कृती पसंद है इस वज़े से मैंने उनका चुनाव किया जबकि इस ब्रांड को खरीदने के लिए दूसरे पक्षबी काफी आकरामक थे मैं रतन टाटा और उनकी टीम को पसंद करता हूँ वो अच्छे लोग है बिसलेदी के टाटा समू के बैनल तले आने के बाद मैं कमपनी में एक प्रतीशत का भी शेर नहीं रखूँगा मैं चाहता हूँ पूरी तरह से रतन टाटा भरोसा कायम रखे मैं कमपनी में माइनॉरिटी स्टेक लेकर क्या करूँगा जब मैं एक कमपनी चलाने ही रहा होंगा मैं सपष्ट करना चाहता हूँ ये फैसला पैसो को ध्यान में रखकर नहीं लिया गया मैं इस बात को लेकर बहुत चिंतिच था कि इस कमपनी को ऐसा व्यापारिक समु मिले जो उसका वैसे खैयाल रखे जैसे मैंने रखा जरता बिस्ट्रेरी पर भरोसा करती है वो भरोसा सिर्व रतन टाटा कायम रख सकते है रतन टाटा देश के नमक खिलाते हैं वो देश की जंता के लिए अपनी कमाई का एक हिस्सा निकाल कर, कैंसर का स्पताल बनवाते हैं, कहते हैं वो आज जो भी हैं, वो सब देश ने दिया हैं, जो करेंगे वो देश के लिए करेंगे, ऐसा उद्योगपती जल्दी पैदा नहीं होता, जो अपनी कमाई के साथ, देश का और देश की जनता का, खयाल भी रखे बेटी ने बेशिक पिता के मैनत से बनाई साथ हजार करोण की कमपनी को ठुकरा दिया, पर रतन टाटा उसे जरूर समभाल लेंगे, क्योंकि ये डील लगबग हो चुकी है, और अब बिसलेवी कमपनी के मालक रतन टाटा होंगे, जिनने देश सम्मान से रतन दादा कहता ह विरे रपोर्ट, ग्लोबल भारत टीवे